Hey everyone, welcome back to my channel. My name is Soni and welcome to Soni Makeover. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज की वीडियो हमारी armpit waxing से रिलेटेड होने वाली है। आज हम जा रहे हैं इनके armpit में रिका वैक्स करने के लिए। तो जैसा कि देख सकते हैं इनकी ग्रोथ कितना ज़्यादा हो चुकी है। ये चार से पाँच मंथ की ग्रोथ है और हमने वैक्सिंग करने के पहले सबसे पहले हमने टेलकम पाउडर की एप्लीकेशन करनी है, क्योंकि जो armpit होती है उसमें स्वेटिंग बहुत ज़्यादा होती है। तो हमने उसको कंट्रोल करने के लिए हमने टेलकम पाउडर की एप्लीकेशन की है। देन उसके बाद में हमने दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दिया था और उसके बाद हम करेंगे वैक्सिंग की एप्लीकेशन। तो हमने ग्रोथ की डायरेक्शन देखते हुए वैक्सिंग की एप्लीकेशन की है। तो जैसा कि देख सकते हैं इनके हाफ़ पार्ट में जो नीचे के साइड में जो हेयर्स हैं वो नीचे की साइड में है, तो हमने ऊपर से नीचे की साइड में वैक्सिंग को खींचते हुए लाई है। देन उसके बाद हम वैक्स स्ट्रिप लगाएंगे। वैक्स स्ट्रिप को अच्छे से हमें चिपका लेना है। चिपकाने के बाद में ज़ोर से पुल करना है अपोजिट डायरेक्शन में, और जब भी पुल करते हैं तो हमेशा याद रखें कि ऐसे नीचे से स्किन को खींच ले, जैसे कि मैंने खींचा है। देखिए नीचे से स्किन को, अगर आप स्किन को खींचेंगे नहीं तो हो सकता है कि आपकी स्किन जो है वो पील हो सकती है, यानी कि छिल सकती है। तो उससे बचने के लिए आपको इस चीज़ का ध्यान देना है कि आपको जब भी वैक्स की स्ट्रिप खींचते हैं, चाहे वो कोई भी वैक्स हो, आपको स्किन को थोड़ा सा स्ट्रेच करके ही खींचना है। इससे क्लाइंट को पेन नहीं होगा ज़्यादा और आपकी स्किन पील होने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। तो देख सकते हैं हमने बहुत ही आसा बारीकी से काम किया है, क्योंकि जो रिका वैक्स होता है वो बहुत ज़्यादा हार्ड होता है और रिका का वाइट चॉकलेट वैक्स तो बहुत ही ज़्यादा हार्ड होता है। तो अगर आप लोग बिगनर्स हैं तो प्लीज़ इस वैक्स को ट्राई मत कीजिए। आप कोई नॉर्मल वैक्स ले लीजिए, मिल्की वैक्स ले लीजिए, वो थोड़ा सा सॉफ्ट होता है, उसमें स्किन पील होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। तो देख सकते हैं हमने अच्छे से क्लीन कर लिया है। नीचे के हेयर्स जो हैं वो थोड़े से रह गए हैं, तो हम उसे अब थोड़ी सी रीअप्लीकेशन करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे। देन उसके बाद में हम ऑयल की हेल्प से इसे क्लीन कर लेंगे। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करना।